आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि भाई की जो बेटी होती है उसको हम इंग्लिश में क्या कहते हैं तो भाई की बेटी जो नाता हो तो उसको इंग्लिश में बोला जाता है नीश Example इसका देखेंगे मेरे भाई की बेटी विदेश में पढ़ाई कर रही है My niche from my brother is studying abroad तो विदेश को English में क्या का जाता है विदेश को English में हम बोल सकते हैं Abroad तो हमारी यही कोशिश रहती कि हर वीडियो में एक से दो आपको ऐसे नए words जिनके बारे में पहले नहीं बताता हिंदी के उनकी English बताई जाए तो चैनल को सब्सक्राइब विडियो को लाइक करें